Hello friends, welcome to India once again. तो फाइनली Rajasthan High Court ने Civil Judge के लिए वैकेंसी जारी कर दी है और ये वैकेंसी हर साल आती है, लेकिन last year due to corona नहीं आई थी, तो इस साल दोनों साल की मिला के ये वैकेंसी आई है, पिछले साल की और इस साल की। तो अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पे पद अवेलेबल है, तो आप बिल्कुल भी मत चूकना, बहुत ही सुनहरा अवसर है आपके पास में Civil Judge बनने का। और इस वीडियो में आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कितने पद अवेलेबल है, क्या सैलरी मिलने वाली है, एप्लीकेशन की डेट कब से स्टार्ट होगी, Last date क्या रखी गई है, साथ ही यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया है, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये Rajasthan High Court की Official Website है और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और इस वाले पेज में आप यहाँ पे देख सकते हो रिक्रूटमेंट का टैब आ रहा है। इसमें जो ऊपर रिक्रूटमेंट का टैब है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये नया पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज में यहाँ पे ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हो civil Judge कैडर 2021 ये ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पे आप ये पीडीएफ देख सकते हो, यही Official Notification है जो कि जारी किया गया है। आप इस डेट वाले टैब पे जैसे ही क्लिक करोगे तो Official Notification ओपन हो जाएगा। तो ये है Official Notification जो कि राजस्थान उच्च न्यायालय ने सिविल न्यायाधीश संवर्ग की सीधी भर्ती हेतु जारी किया है। इसमें टोटल पदों की अगर बात करें यहाँ पे तो 120 टोटल पद अवेलेबल है और ड्यूरिंग प्रोबेशन ये यहाँ पे सैलरी आपकी रहने वाली है और समय समय पे यहाँ पे प्रमोशन भी मिलता रहेगा, साथ ही सारे अलाउंसेज आपको मिलेंगे और जज की ये पोस्ट है तो आप समझ ही सकते हो अच्छी खासे यहाँ पे सैलरी आपकी रहने वाली है। अब आगे बढ़ते हैं इस Official Notification में और पदों की बात करेंगे डिटेल में। तो यहाँ पे 2020 के जो बाकी पद थे, क्योंकि लास्ट ईयर वैकेंसी नहीं आई थी, वो 89 है और 2021 के लिए 31 पद है और इनको एज पर कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हो। तो टोटल 120 वैकेंसी है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो आगे यहाँ पे दी हुई है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे एलएलबी मांगी गई है, बैचलर डिग्री आपके पास में होनी चाहिए लॉ में, ठीक है। तो ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। अगर आप लास्ट ईयर में भी हो लॉ के, बैचलर ऑफ लॉ के लास्ट ईयर में अगर आप हो तो भी एलिजिबल होंगे, लेकिन जो मेन परीक्षा होगी मेन के सात दिन तक आपको यहाँ पे आपकी जो डिग्री है वो जमा करानी होगी राजस्थान उच्च न्यायालय के ऑफिस में, ठीक है। तो लास्ट ईयर में अगर आप हो तो अप्लाई कर सकते हो, लेकिन डिग्री आपको सात दिन के अंदर अंदर जमा करानी होगी। अब फिजिकली और मेंटली फिट होने चाहिए, साथ ही ये ऑल इंडिया जॉब है, कोई भी भारतीय नागरिक इसमें अप्लाई कर सकता है। अब एज की बात करेंगे तो एज यहाँ पे 21 साल से लेकर 40 साल के बीच में आपकी होनी चाहिए, जो कि 1 जनवरी 2022 से काउंट की जाएगी। साथ ही जो अदर कैटेगरीज है उनको एज पर गवर्नमेंट रूल एज, एज में रिलैक्सेशन दे दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे परीक्षा शुल्क के बारे में दिया हुआ है। तो परीक्षा शुल्क यहाँ पे जनरल, ओबीसी, क्रीमी लेयर और जो भी अदर स्टेट के कैंडिडेट है उनके लिए हज़ार रुपये है, जबकि राजस्थान स्टेट के जो भी ओबीसी, नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है उनके लिए साढ़े सात सौ रुपये है और राजस्थान के एससी, एसटी और दिव्यांगजन जो भी है उनके लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। तो ये है यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस और ये नॉन रिफंडेबल रहने वाली है। अब आगे बढ़ते हैं इस Official Notification में। तो यहाँ पे बात करेंगे एग्जाम पैटर्न की। तो यहाँ पे प्री होगा और उसके बाद में मेन एग्जाम होगा।
तो ये होने वाले हैं और उसके बाद में इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो जो प्री एग्जाम के लिए क्वालिफिकेशन मार्क्स है वो 45% है, जबकि S C S T candidate के लिए 40% है। इसमें क्वालिफाई करना होगा प्री में, और ये क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा। इसके जो मार्क्स है वो फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ेंगे। और प्री में 15 गुना लोगों को पास किया जाएगा मेन में अपीयर होने के लिए। और जो मेन एग्जाम है उसमें जो क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे वो 40% रहेंगे एग्रीगेट, और जो लॉ के पेपर्स हैं उनमें 35% मिनिमम आपके आने चाहिए। और इसके बाद में आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के, और उसके बाद में इंटरव्यू आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो जो प्री एग्जाम होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, मेन एग्जाम सब्जेक्टिव टाइप होने वाला है। और यहाँ पे सिलेबस भी दिया हुआ है, आप देख सकते हो। अब आगे यहाँ पे मेन एग्जाम की बात करेंगे तो मेन एग्जाम में यहाँ पे लॉ के दो पेपर होंगे जो कि सौ सौ मार्क्स के होंगे और तीन तीन घंटे का समय मिलेगा। साथ ही लैंग्वेज में हिंदी ऐसे और इंग्लिश ऐसे के दो पेपर होंगे जो पचास पचास मार्क्स के होंगे, दो दो घंटे का समय मिलेगा। और लास्ट में यहाँ पे इंटरव्यू होगा जो कि पैंतीस नंबर का होने वाला है। और मेन एग्जाम के लिए यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है, ये भी आप चेकआउट कर सकते हो। हिंदी ऐसे इंग्लिश ऐसे सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, क्या क्या यहाँ पे कवर होने वाला है। अब बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो जो आवेदन है वो तीस जुलाई से स्टार्ट होगा दोपहर एक बजे से। Last date इकतीस अगस्त रहेगी शाम को पाँच बजे तक। और जो परीक्षा शुल्क जमाने, जमा कराने की तिथि है वो भी तीस जुलाई से स्टार्ट होगी और Last date यहाँ पे एक सितंबर यहाँ पे रहने वाली है। और ऑनलाइन आपको आवेदन करना है, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको वेबसाइट बताई थी उसी पर जाके आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। साथ ही जो एग्जाम डेट है वो अभी घोषित नहीं की गई है, जैसे ही घोषित की जाएगी आपको हमारे इसी चैनल पे उसकी सूचना मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे बात करेंगे Official Website की, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखा दी थी, लेकिन एक बार फिर से यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। ये Official Website रहने वाली है Rajasthan High Court की, और इसी पे जाके आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। साथ ही जो भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन चाहिए इसी को आपको रेफर करना है और किसी भी वेबसाइट को रेफर नहीं करना है। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी जानकारी इस Official Notification से रिलेटेड। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सुझाव आप देना चाहते हो तो इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। साथ ही फ्रेंड्स हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी Official Notification रिलीज होते हैं हम आप तक उसकी जानकारी जल्द से जल्द और सही और सटीक जानकारी पहुंचाते हैं, जिससे कि आप किसी भी वैकेंसी से चूके नहीं जिसमें आप एलिजिबल हो। और इसमें तो बहुत ही अच्छी मात्रा में यहाँ पे वैकेंसी अवेलेबल है, तो एक सुनहरा अवसर है आपके पास में civil Judge बनने का। Thank you friends, thanks for watching this video.